Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Inorganic Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत Sodium potassium tartrate. और इस वीडियो में हम लोग Sodium potassium tartrate का Structure, उसका preparation, उसकी Properties और यूजेज इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। Sodium potassium tartrate को हम लोग रेचल सॉल्ट भी कह सकते हैं या सिग्नेट सॉल्ट भी बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इनका, अ, जो है सबसे फर्स्ट टाइम जो है इनको प्राप्त किया गया था। हम कह सकते हैं कि ये एक जो है डबल सॉल्ट है किसके, टार्टरिक एसिड के, और टार्टरिक एसिड के अभी हम आगे बात करेंगे। और हम सिंपली कह सकते हैं, सबसे सिंपल जो चीज़ है वो हम कह सकते हैं कि ये एक ऑर्गेनिक सॉल्ट है किसका, टार्टरिक एसिड का। टार्टरिक एसिड एक ऑर्गेनिक होता है और उसमें सोडियम और पोटेशियम के ये क्या हैं, सॉल्ट हैं, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, organic salt of L tartaric acid of sodium and potassium. अब बात करते हैं इसके Structure की, तो बहुत आसान है इसका Structure को समझना। टार्टरिक एसिड जो है वो चार कार्बन की एक चेन होती है, जहां पर पहले कार्बन और चौथे कार्बन दोनों जगहों पर कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लगा होता है, C double bond O O H. अब ये जो आपके सामने, अ, जो टार्टरिक एसिड है, आप देख पा रहे हैं कि दो एसिड है, तो डाई एसिड में एसिड का काम क्या होता है, हाइड्रोजन को छोड़ता है। तो अगर हम दोनों जो एसिड पार्ट है वहाँ से अगर हाइड्रोजन को रिप्लेस करें, तो अगर एक भी रिप्लेस करेंगे तब भी उसको टार्ट्रेट करेंगे। हम कह रहे हैं दोनों रिप्लेस कर देते हैं, हमने दोनों रिप्लेस करना है। एक हाइड्रोजन को हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं पोटेशियम के साथ, और एक हाइड्रोजन को अगर हम लोग रिप्लेस कर दें किसके साथ, सोडियम के साथ, तो जो Structure हमें प्राप्त होगा उसी को हम क्या कहेंगे, Sodium potassium tartrate, या फिर हम इसे potassium sodium tartrate भी कह सकते हैं, या फिर हम इसे रोचल सॉल्ट तो बोल सकते ही हैं, क्योंकि ये उसके नाम से भी फेमस है। तो ये जो हमें चीज़ प्राप्त हुई, देख रहे हैं आप, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड था, इसमें हमने क्या किया, हाइड्रोजन को रिप्लेस किया इनऑर्गेनिक एटम्स के साथ, सोडियम और पोटेशियम दोनों के साथ, तो जो हमें चीज़ प्राप्त हुई उसे हमने क्या कहा, क्या कहा, Potassium sodium tartrate या Sodium potassium tartrate, दोनों बोल सकते हैं। तो इसी के बेसिस पे हम इसका फॉर्मूला निकाल सकते हैं। आप इसको चाहे जैसे भी लिख सकते हैं, चाहे इसको आगे लिखिए चाहे पीछे लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे टोटल कितने कार्बन है भैया, चार कार्बन, तो सी फोर। हाइड्रोजन कितने हैं आप, सॉरी यहाँ पे, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, एक दो तीन और चार, तो इसीलिए एच फोर। ऑक्सीजन कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः, तो इसीलिए ओ सिक्स। पोटेशियम कितना है, एक, सोडियम कितना है, एक। चाहे ऐसे लिखिए या फिर ये तो डिहाइड्रेटेड फॉर्म है, हाइड्रेटेड फॉर्म जब भी होता है तो टेट्रा हाइड्रो फॉर्म में पाया जाता है ये, अ, अ, नेचुरल रूप में, तो इसीलिए हम लोग इसको लिख सकते हैं सी फोर, बिल्कुल वैसे ही H four O six K N A dot four H two O, जो हाइड्रेटेड फॉर्म है उसमें चार मोल इसमें क्या होगा, पानी भी होगा। नेक्स्ट बात करते हैं इसके मॉलिक्यूलर वेट की। इसी फॉर्मूले से जब हम इसका मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करते हैं तो हमें मिलता है it is around two eighty two point two gram per mole. ये आपके लिए होमवर्क है, आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं with the help of periodic table. Now, uh, जो कैटेगरी है इसकी वो लेक्सेटिव है। एक बहुत खास रखने वाली बात यह है कि Sodium potassium tartrate और पोटेशियम एंटीमनी टार्ट्रेट, टार्ट्रेट दोनों सुनने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन दोनों की कैटेगरी अलग-अलग है। तो जो हमारा Sodium potassium tartrate है ये आपके सिलेबस में बी फॉर्म के फर्स्ट ईयर के सिलेबस में गलती से वो दिया हुआ है हमारे emetics के अंदर, लेकिन ये emetics नहीं होता, ये क्या होता है, लेक्सेटिव। इमेटिक होता है पोटेशियम एंटीमनी टार्ट्रेट, ठीक है। तो ये क्या है, लेक्सेटिव है। नाउ अब इसके मेथड ऑफ preparation की बात करें तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है। यहाँ पर सोडियम कार्बोनेट और पोटेशियम बाई टार्ट्रेट को लेकर के एक फाइन पेस्ट बनाना है और उसमें फिर जो मिक्सचर हमारा बना उसे बॉयल करना है। बॉयल करने के बाद उसे न्यूट्रलाइज करते हैं और फिल्टर करते हैं एंड उसके बाद उसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। ठंडा होने पर उसके क्रिस्टल्स बनते हैं sodium potassium tartrate के, उसको हम लोग अलग कर सकते हैं। तो ये देखिए किस प्रकार से इसकी सिंथेसिस होगी। तो हम लोग ले सकते हैं sodium bitartrate. Sodium bitartrate का फॉर्मूला आपके सामने है। यहाँ पर जो टार्टरिक एसिड था उसमें से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके हमने क्या लगा दिया, potassium, that is known as potassium bitartrate. इसका दो मोल लेना है और इसकी रिएक्शन करानी किसके साथ, सोडियम कार्बोनेट के साथ। जब आप इसकी रिएक्शन सोडियम कार्बोनेट के साथ करा रहे होंगे तो आप देखिए बहुत ही सिंपल सा चीज़ है, यहाँ से क्या निकलेगा, जैसे हमने कहा था सोडियम कार्बोनेट के साथ जब भी आप कराते हैं या कार्बोनेट हम जब भी लेते हैं जनरली क्या होता है, वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, तो यहाँ से भी क्या निकल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। अब यहाँ पे एक ऑक्सीजन और यहाँ पे दो मोल हमने लिया था, तो एक मोल से एक हाइड्रोजन, दूसरे मोल से फिर एक हाइड्रोजन, दोनों हाइड्रोजन निकलेंगे तो क्या निकल जाएगा, यहाँ पे पानी निकल जाएगा। और जब यहाँ से हाइड्रोजन आप निकालोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, सोडियम, सोडियम आ जाएगा, सॉरी हाइड्रोजन के निकलने से क्या आएगा, यहाँ पे सोडियम रिप्लेस करेगा एक मोल में भी और फिर दूसरे मोल के साथ भी ऐसा ही। तो ये टोटल कितने बनेंगे हमारे पास, दो, दो क्या बन जाएंगे, Sodium potassium tartrate बन जाएंगे, जो कि आपके सामने है। इसको हम लोग किताबों में इस तरीके का भी कई जगह लिखा हुआ है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। जो फार्मूला हमने बताया था, फार्मूले के हिसाब से K H C four H four O six दो मोल ले लीजिए और सोडियम कार्बोनेट के साथ उसकी रिएक्शन करा दीजिए। दो मोल हमको Sodium potassium tartrate या potassium sodium tartrate जो भी आप कहना चाहें कह सकते हैं, वो मिलेगा। पानी मिलेगा एक मोल और ऑक्सीजन मिलेगा, कैसे, सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा, कैसे मिलेगा वो आपके सामने है, ये गैस के फॉर्म में है, तो ये क्या हो जाएगी, ऊपर उड़ के निकल जाएगी। अब बात करते हैं इसकी Properties की, तो जो इसका कलर है वो वाइट या कलरलेस होता है हमारे Sodium potassium tartrate का। टेस्ट जो है, क्योंकि ये सॉल्ट है इसलिए इसका टेस्ट क्या होगा, सलाइन होगा। ये जो है वो स्टेट इसका क्रिस्टल्स के फॉर्म में हो सकते हैं, क्रिस्टलाइन पाउडर के फॉर्म में या पाउडर हो सकते हैं। ये सॉल्युबल होते हैं वाटर में और इनसॉल्युबल होते हैं किसमें, अल्कोहल में। इनका बॉइलिंग पॉइंट है करीब 200 डिग्री सेल्सियस तक और जो इनका मेल्टिंग पॉइंट है वो 70 से 80 डिग्री सेल्सियस के बीच में आता है। अगर इसकी जो स्टेबिलिटी की बात करें, अगर हम इसे 225 या इसके ऊपर के टेम्परेचर पर गर्म करते हैं तब तक ये स्टेबल रहता है और सॉरी 225 तक ये स्टेबल रहता है, और 225 से ऊपर लेकर के जाते हैं तो अनस्टेबल हो जाता है, यानी कि टूट जाता है। नेक्स्ट नेचर की बात करें तो इसका वन परसेंट एक्वस सोल्यूशन जो होता है उसका पीएच करीब 6.5 से 8.5 के करीब में होता है। और ये डेलिक्वेंट है। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि कोई ऐसा कंपाउंड जो कि वाटर का हाइग्रोस्कोपिक नेचर है, वाटर को एब्जॉर्ब कर सकता है या वाटर के साथ बहुत तेज़ी से बाइंड होता है। इसीलिए हमने दिखाया था यहाँ पर कि ये चार जो है एटम जो है वाटर के अपने साथ जोड़ करके रखता है। नाउ अब केमिकल Properties की बात करें तो जब हम इसे एयर में काफ़ी गर्म करते हैं तो ये पोटेशियम और पोटेशियम कार्बोनेट और सोडियम कार्बोनेट में क्या हो जाता है, टूट जाता है, जैसा कि आपके सामने दिख रहा है। दो मोल हमने Sodium potassium tartrate को लेकर के एयर की प्रेजेंस में यानी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब इसे हम गर्म करते हैं तो ये potassium carbonate, sodium carbonate, water और कार्बन डाइऑक्साइड में क्या होता है, टूट जाता है। नेक्स्ट अब इसकी बात करते हैं यूजेस की, तो इसका जो यूज़ है वो देखिए बहुत ही ध्यान देने वाली चीज़ है। यहाँ पे सिलेबस में बी फॉर्म के सिलेबस में थोड़ी सी गलती से ये एमेटिक के अंदर लिखा हुआ है, it is not emetic, ये potassium antimony tartrate is use as emetic, ठीक है। और ये जो है हमारा ये एक सलाइन कैथार्टिक या लेग्जेटिव के तरीके से यूज़ किया जा सकता है और इसकी लेग्जेटिव प्रॉपर्टी और कैथार्टिक प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा यूज़ भी की जाती है, मतलब अच्छी लेग्जेटिव प्रॉपर्टी ये शो करता है। इसके साथ ही साथ एफरसेंट पाउडर्स जो होते हैं उनके preparation में भी हम Sodium potassium tartrate का प्रयोग करते हैं। और भी कुछ यूजेस हैं जो कि कोई कभी सिल्वर लाइनिंग वगैरह की पेंटिंग वगैरह और सब काम में, लेकिन मेडिसिनल यूज़ में इसका मेन काम क्या है, ये कैथार्टिक या लेग्जेटिव के तरीके से यूज़ होता है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक potassium sodium tartrate या Sodium potassium tartrate, दोनों आप बोल सकते हो। और इसके बारे में हमने बहुत सारी चीज़ें देखी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम लोग आंसर करने की कोशिश करेंगे। इसका जो PDF है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ पढ़ सकते हैं। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।